हेलो नमस्कार साथियों, मैं हरबीर सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहां पर आपको सारी चीज़ें जेन्युइन मिलेंगी। और अगर आप टीचिंग लाइन से हैं तो ये चैनल आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो मॉर्निंग न्यूज़ में मैं आज आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट खबरें लेकर आया हूं और ये खबर आपने कल देखी होगी, तो उसके बारे में मैं कुछ एनालाइज करने वाला हूं। तो जैसे ही मैंने कल वो खबर डाली कि Mcd prt का जो एग्ज़ाम हुआ है उस पर जल्द ही सीबीआई इंक्वायरी होने वाली है, उसको देखते ही वीडियो को देखने के बाद काफ़ी ऐसे कमेंट्स आए, काफ़ी लोगों ने ऐसे क्वेश्चन करे, मतलब ऐसे हड़कंप सा मच गया उसे देखने के बाद। तो इससे कहीं ना कहीं ये लगता है कि गलत तो हुआ है। मैं ये नहीं कह रहा साथियों, आप ध्यान दें, मैं किसी को टारगेट नहीं कर रहा। और रही बात, मैं किसी का पर्सनल ऐसे नहीं कि किसी का नुकसान हो। जैसा आप देख रहे होंगे, काफ़ी लोग ये सोच रहे होंगे कि हमारा मतलब हमें टारगेट कर रहे हैं। नहीं, मैं किसी को टारगेट नहीं कर रहा। जो एलिजिबल है, जो साथी अच्छा है, जिसने बहुत अच्छी मेहनत करी है, उनके मैं साथ हूं। आप ध्यान दें, जिसने अच्छी मेहनत करी है मैं उनके बिल्कुल साथ हूं। लेकिन जो लोग जिनको इतना बेनिफिट मिला है या कुछ भी हुआ है, कुछ भी रीजन रहा है, तो उनके हम बिल्कुल खिलाफ हैं। और उसके लिए जब तक लड़ाई लड़ी जाएगी हम कोशिश करते रहेंगे। और ऐसा नहीं है, काफ़ी ऐसे लोग हमारे साथ हैं जिनके साथ एक्चुअल में गलत हुआ है। तो ये सारी चीज़ें कल मैंने जो देखी कि काफ़ी ऐसे लोग थे जिनके अंदर ये मैनर नहीं कि हम कैसे बात करें। तो इसे देखते हुए मुझे ये भी लगता है कि इंटरव्यू भी ज़रूरी है, क्योंकि सिर्फ नॉलेज होना ही ज़रूरी नहीं है, इंटरव्यू होना भी ज़रूरी है। क्योंकि जिस हिसाब से लोग नॉलेज है, काफ़ी ऐसे लोग हैं जिनमें नॉलेज है, कुछ ऐसे हैं जिनमें नॉलेज नहीं है लेकिन वो बदतमीजी कर रहे हैं। तो बदतमीजी करने वाले लोग किस टाइप के हो सकते हैं, वो किस तरह के शिक्षक बन सकते हैं, ये भी एक चिंता का विषय है और इस पर भी सोचने वाली बात है। अभी काफ़ी लोगों ने ऐसे कमेंट करे हैं, वो सिलेक्टेड हैं, मैं समझ रहा हूं बिल्कुल। अब उस कमेंट में जो एब्यूजिंग लैंग्वेज उन्होंने यूज करी है वो कैसी मानसिकता दर्शाती है, उनकी कितनी नैरो थिंकिंग है, वो बच्चों का किस तरह का भविष्य बना सकते हैं।
तो ये सारी चीज़ें देखकर बहुत दुख होता है कि ये किस टाइप के टीचर हैं, ये किस तरह का बच्चों का भविष्य बनाएंगे। दुख इस चीज़ का है कि जो आने वाले बच्चे होंगे वो क्या सीखेंगे। मतलब इतना एग्रेसिव होना, मैं आपको बताऊं, काफ़ी लोग गलत भी बोलते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं होता कि हम उनसे इतना गंदा बोलें। और मतलब ऐसे वर्ड यूज करना, इतनी गंदी गंदी जो एब्यूजिंग वर्ड होते हैं, I can not explain which type of teacher they are going to be. मतलब इतना दुख होता है देख के। इससे सीधा दिखता है कि जिन बच्चों को उन्होंने पढ़ा दिया उनका भविष्य किस लेवल का होगा। और इन लोगों को, काफ़ी ऐसे लोग हैं जिनको ऐसे फ्री में प्रसाद मिला है तो उनको बड़ा दुख हो रहा होगा। मैं ये नहीं कह रहा, जो लायक हैं उनके मैं आज भी साथ हूँ, पहले भी साथ था और साथ रहूँगा। वो हमारे भी साथ हैं, ऐसा नहीं है, वो हमारे भी साथ हैं। लेकिन जो लोग इतना गलत बोलते हैं तो उनके लिए ये मैसेज है कि आप जल्द ही जो Cbi inquiry होगी तो उसके अंडर अगर आपने कहीं भी गलत किया है तो आपके ऊपर गाज जरूर गिरेगी। ध्यान दें, जो भी साथी या जो भी Candidates ये सोचते हैं दूसरों का हक खाते हैं, उनके ऊपर गाज जरूर गिरेगी और जल्दी Cbi inquiry होने वाली है। और अगर नहीं होती है तो हम लोग जो भी Candidates हैं जो डिजर्विंग थे वो सारे बाहर आएंगे और जल्दी Cbi inquiry होगी। तो साथियों, बस ये कहना चाहता हूं, शिक्षक बनने से पहले आप सबसे पहले इंसान बने। शिक्षक तो बहुत ऊंची बात है, जिसके जो एब्यूज कर रहे हैं वो लायक ही नहीं है। रियल बताऊं, जो एब्यूज कर रहे हैं और जो शिक्षक बनने जा रहे हैं, जिनका सिलेक्शन हो गया, वो इस लायक ही नहीं है। काफी जो गाली दे रहे हैं वो किस लायक हैं। तो बस ये बहुत दुख हुआ देख के। तो ओवरऑल फर्स्टली ह्यूमन बनो, इंसान बनो। तो साथियों, जल्द ही दूध का दूध पानी का पानी होने वाला है। Good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।